तो जैसे ही Ben Ten Classic के स्टार्टिंग के एपिसोड में हमें देखने को मिली थी Omnitrix, जिसका यूज करके Ben Ten जो है 10 एलियंस में ट्रांसफॉर्म हो सकता था और बेन ने ऐसा ही किया और लोगों की मदद करने लगा। लेकिन क्या आप लोग ये बात जानते हैं कि वो Omnitrix जो हमें फर्स्ट टाइम देखने को मिली थी बेन के पास Ben Ten Classic में, वो बेन के लिए काफी बड़ा खतरा था। और आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं कि आखिर कैसे Ben Ten की फर्स्ट Omnitrix अल्टीमेट्रिक्स की ही तरह बेन के लिए काफी बड़ा खतरा थी। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं Ben Ten Classic में फर्स्ट टाइम हमें देखने को मिल गई थी रियल Omnitrix, जिसका यूज करके Ben Ten जो है 10 एलियन में ट्रांसफॉर्म हो सकता था। लेकिन अगर आप लोगों ने Ben Ten Classic के सारे एपिसोड अच्छे से देखे हैं तो आप लोग को याद होगा कि जब Ben Ten Classic में Ben Ten ने जो है Omnitrix के साथ छेड़छाड़ की थी, ऊपर वाला जो ढक्कन था वो Omnitrix से हट जाता है। उसके बाद Omnitrix में फॉल्ट आ जाता है कि Omnitrix जो है Ben Ten के एलियंस को फ्यूजन करने लग जाती है। Omnitrix ने स्टिंग फ्लाई और फोर आर्म्स को फ्यूजन करके बेन को स्टिंग आर्म्स दिया। वहीं पे गाइस बेन को जो है कई सारे ऐसे एलियंस में ट्रांसफॉर्म किया, जैसे कि हिप जॉब, डायमंड मैटर, ऐसे कुछ एलियंस हमें उस एपिसोड में देखने को मिल गए थे। तो Omnitrix का ये काफी बड़ा फॉल्ट था कि किसी छोटे से एक औजार से Omnitrix का जो ऊपर वाला कैप था यानी कि ढक्कन था वो हट गया था और बेन के एलियंस जो है फ्यूजन होने लगे थे। बात यहीं पे खत्म नहीं होती, इसके अलावा भी हमें कुछ और ऐसा देखने को मिला जब बेन ने जो है Omnitrix के साथ थोड़ी सी छेड़खानी की और उसके बाद गाइज Omnitrix का जो मास्टर कंट्रोल है वो अपने आप ऑन हो गया। और ये Omnitrix की काफी बड़ी मिस्टेक थी कि उसने थोड़ी सी छेड़छाड़ करने के बाद ही मास्टर कंट्रोल को ऑन कर दिया। अब बेन जो मास्टर कंट्रोल का यूज करके काफी सारे एलियंस में काफी टाइम तक ट्रांसफॉर्म रह सकता था। वो कभी भी किसी एलियन का नाम लेके उस एलियन में ट्रांसफॉर्म हो सकता था और हमें ये देखने में काफी ज्यादा कूल भी लग रहा था। लेकिन इससे हमें बात पता लग जाती है कि Omnitrix जो है बेन के लिए सिक्योर नहीं थी, उसके मास्टर कंट्रोल को भी हैक किया जा सकता है। हमें अल्टीमेट्रिक्स के मास्टर कंट्रोल के बारे में पता है कि उसके मास्टर कंट्रोल को एक बार हैक कर लिया था इंस्पेक्टर थर्टीन ने, तो हो सकता है कि इस वाली Omnitrix के भी मास्टर कंट्रोल को आराम से इंस्पेक्टर थर्टीन जो है हैक कर सकते हैं, क्योंकि गलती से बेन ने तो इसके मास्टर कंट्रोल को ऑन ही कर दिया था। और सबसे ज्यादा सीरियस इश्यू तो उस टाइम पे हो गया था जब हमें देखने को मिला कि डॉक्टर एनिमो को रोकने के लिए बेन ने Omnitrix के एलियन का यूज किया और उसके बाद डॉक्टर एनिमो के वेपन की वजह से Omnitrix का जो है सेल्फ डिस्ट्रक्ट मोड ऑन हो जाता है, जिसकी वजह से पूरा का पूरा यूनिवर्स खतरे में आ जाता है। और हमें ये बात पता लगती है टेट्रैक्स से। टेट्रैक्स बेन को बताता है कि पूरा का पूरा यूनिवर्स कुछ ही दिनों में खत्म हो जाएगा और अगर हमें यूनिवर्स को बचाना है तो हमें एजमत के पास जाना पड़ेगा। वो Omnitrix के सेल्फ डिस्ट्रक्ट मोड को ऑफ कर देंगे, उसके बाद ही पूरा का पूरा यूनिवर्स जो है सेफ हो पाएगा। तो यहाँ पे गाइस Omnitrix का सेल्फ डिस्ट्रक्ट मोड जो है अचानक से अपने आप ही ऑन हो गया। इससे हमें बात पता लगती है कि ये वाली Omnitrix सच में बेन के लिए सिक्योर नहीं थी। इसके अलावा भी अगर आपको मैं एग्जांपल दूं तो हमें Ben 10 डिस्ट्रॉय ऑल एलियंस में देखने को मिला था कि जब बेन ने एक रोबोट को रोकने के लिए अपग्रेड का यूज किया, उस टाइम पे गाइस ग्वेन का जो मैना पावर है उसके साथ मर्ज हो गया, Omnitrix में फॉल्ट आ गया और Omnitrix जो है किसी को भी हर एक एलियन में ट्रांसफॉर्म करने लगी थी। यहाँ तक कि Ben 10 डिस्ट्रॉय ऑल एलियंस में बेन के मॉम डैड को भी जो Omnitrix है उसने एलियंस में ट्रांसफॉर्म कर दिया था और हमें वो देखने को भी मिला था। और उसी एपिसोड में एजमत को गाइस Omnitrix ने एक टक्कर स्टार में ट्रांसफॉर्म कर दिया था। तो ये कुछ ऐसे एग्जाम्पल थे गाइस जिससे मैंने आपको ये कंफर्म कर दिया कि Ben Ten की फर्स्ट Omnitrix भी अल्टीमेट्रिक्स की ही तरह बेन के लिए सेफ नहीं थी और इस Omnitrix ने भी बेन की जान को काफी बार खतरे में डाला है। तो मैंने आपको ऐसे कुछ पॉइंट्स के बारे में बता दिया जिनकी वजह से बेन की जो Omnitrix है वो बेन के लिए फुल्ली सिक्योर नहीं थी। आपका इन पे क्या कहना है comment करके मुझे जरूर बताना। तो आज की हमारी ये वाली वीडियो यहीं तक थी। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको फ्यूचर में भी ऐसे अमेजिंग वीडियो देखने को मिलती रहे। और आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो फॉलो कर लेना। तो मिलेंगे हमारे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग ये वाली वीडियोस देख सकते हो।